नमस्कार, मैं हूँ Harish Aithani और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Harish Aithani 541। आज हम रीजनिंग के एक टॉपिक कितने बकरी कितने मुर्गी, यानी उनके जब जिस क्वेश्चन में उनके पाँव दिए होते हैं और उनके सर दिए होते हैं और आपको उनकी संख्या बतानी होती है कि कितने बकरी हैं, कितने मुर्गी हैं, या कितने मुर्गियां हैं, कितनी गाय हैं, कितने तोता हैं या कितने बतख हैं, इस टाइप से क्वेश्चन उनकी संख्या बतानी होती है। तो इस टाइप के क्वेश्चन इस चैप्टर में हम करेंगे। इससे पिछले वीडियो में मैंने एक क्वेश्चन पूछा था आपको, मैंने पूछा था जो इंडियन ओलंप जो आईओसी है, ओलंपिक संघ जो ओलंपिक कराता है, आईओसी इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, तो इसके अध्यक्ष कौन है? तो इसके अध्यक्ष हैं थॉमस बॉच। थॉमस बॉच। तो उस क्वेश्चन का आंसर थॉमस बॉच है। मैंने आपके लिए छोड़ा था क्वेश्चन थॉमस बॉच आईओसी। तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के जो अध्यक्ष हैं थॉमस बॉच हैं। तो आप ज़्यादा देरी न करते हुए इस टॉपिक को शुरू करते हैं। तो इस टॉपिक से एक क्वेश्चन, चाहे आप समूह की तैयारी कर रहे हों या पीसीएस प्री की कर रहे हों या किसी भी एक अगर आप आईएएस की कर रहे हों या कनिष्ठ सहायक की या एसीएफ की, तो उसमें रीजनिंग में एक क्वेश्चन जानवर वाला ज़रूर आता है। तो इसको स्टार्ट करते हैं। थोड़ा बैकग्राउंड बना लेते हैं इससे पहले कि ये क्वेश्चन समझ लेते हैं। जैसे क्वेश्चन है, जैसे एक जानवर है तो इसके दो पाँव हैं। कुछ जानवर ऐसे होंगे जिनके दो, दो पाँव होते हैं और कुछ जानवर ऐसे होते हैं जिनके चार पाँव हैं, एक दो तीन चार। तो जैसे अधिकतर जो पक्षियाँ होते हैं, जो बर्ड्स होते हैं, पक्षियों के जो पाँव होते हैं अधिकतर दो होते हैं। और अगर हम बात करें जानवरों की, जितने भी जंगली जानवर होते हैं या पालतू जानवर होते हैं उनके पाँव चार होते हैं। तो इस वाले प्रश्न में आपको दो जानवर वाले और चार, चार पाँव वाले जानवरों के बारे में देगा। तो जैसे पक्षियों में जैसे मुर्गी, चिड़िया या कोई भी चीज़ देगा उससे बतख, और जबकि चार जानवर उसके साथ चार जानवर वाले पाँव देगा। और आपको ये भी पता है जितने जानवर होते हैं उतने सर होते हैं। तो एक जानवर है तो एक सर होगा। ऐसी ये एक जानवर है, भले ही इसके पाँव अलग अलग हो सकते हैं लेकिन उनके सर एक ही होगा। तो दो जानवर है तो दो सर, तीन जानवर है तो तीन सर, चार जानवर है तो चार सर, लेकिन पाँव किसी के पक्षियों के दो होंगे और किसी के चार होंगे। तो इस क्वेश्चन को करते समय जो शॉर्टकट है तो वो है चार पाँव वाले जानवरों की संख्या बराबर L by two minus H. L जहाँ पाँव है यानी पाँव बटे दो माइनस सर को घटा देना है।
जितने भी पाँव दिए होंगे उनको डिवाइड करके बट्टे टू कर देना है और लास्ट में उसको सर से घटा देना, तो चार पाँव वाले जानवरों की संख्या बता देगा। अब अगर हमको दो पाँव वाले जानवरों की संख्या निकालनी होगी तो दो पाँव वाले जानवरों की अगर संख्या निकालनी होगी तो कुल सर, क्योंकि सर तो सबका एक ही हो गए, तो कुल सर जितने पेपर में दिए होंगे उसमें से चार पाँव वाले जानवरों को घटा देंगे, चार पाँव वाले जानवरों को घटा देंगे उनकी संख्या को, तो अपने आप दो पाँव वाले जानवरों की संख्या निकल जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से, और ज़्यादा समझ में आएगा। जैसे एक आदमी है, उसके पास कुछ मुर्गियाँ और गाय हैं। मुर्गियाँ हैं तो मुर्गी जो है चिड़िया हैं, तो इसके जो है मुर्गी जो होगा उसके दो पाँव होंगे, और जो गाय है वो चार पाँव वाले, चार पाँव होंगे, गाय के चार पाँव होते हैं, मुर्गी के दो होते हैं। तो इसमें दो पाँव वाले और चार पाँव वाले जानवरों की बात कर रहा है। यदि उनके सरों की संख्या, अब सर दिए हैं आपको, सिरों की संख्या दी है, उनके हेड दिए हैं, सिर मतलब हेड, वो फोर्टी एट दिए हैं, और पाँव की संख्या दी है, पाँव की जो संख्या है सबकी गिने उन्होंने, तो हमने अगर इनके पाँव गिने, कोई मुर्गी बाड़ा था या कोई भी गौशाला था उसमें देखे तो हमने कुल सर हमको दिखाई दिए फोर्टी एट। इन फोर्टी एट सिरों में से कुछ मुर्गियों के सर होंगे, कुछ गायों के सर होंगे। और इसी प्रकार जो पाँव की संख्या वन फोर्टी है तो इसमें कुछ मुर्गियों के पैर होंगे, कुछ गायों के पैर होंगे। होप आपको समझ में आया होगा। तो इसके लिए हम इसको शॉर्टकट करेंगे कि चार पाँव वाले जानवर, अर्थात जो सूत्र है वो चार पाँव वाले, यानी चार पाँव वाला कौन सा है, गाय। तो चार पाँव वाले जानवर की अगर संख्या निकालनी होगी, कितनी है जानवर चार पाँव वाले, चार पाँव वाले जानवरों की संख्या, क्योंकि हमें पेपर में क्वेश्चन में मुर्गियों की संख्या, मुर्गी तो दो पाँव वाले हैं, तो उससे पहले आपको चार पाँव वाले जानवरों की संख्या निकालनी होगी। तो ये हो जाएगा पाँव बट्टे दो, यानी एल बट्टे दो minus head, leg upon two minus head. तो अब एल कितने, पाँव कितने हैं, one forty, one forty divided by two minus H कितने हैं, फोर्टी, सरों की संख्या फोर्टी एट है, तो ये इसे कट गया, टू सेवन जा फोर्टीन सेवेंटी, तो सेवेंटी माइनस फोर्टी एट, तो इसको घटा देंगे, तो इसको घटाने के बाद ट्वेंटी टू आंसर आ जाएगा। ट्वेंटी टू आंसर आया चार पाँव वाले, यानी गायों की संख्या आ गई ट्वेंटी टू। अब हमें लेकिन पूछ रहा है मुर्गियों की संख्या, तो अभी मैंने बताया था कि कुल सर जितने होते हैं उतने ही मुर्गियाँ उतनी गायें होंगी। और कुल सर पता है हमें फोर्टी एट, इसमें से अगर मैं, ये तो दोनों जानवर हैं, मुर्गी भी गाय भी हैं, अगर इसमें से मैं चार पाँव यानी गायों की संख्या घटा दूंगा, कुल सर में से अगर गायों की संख्या घटा दूंगा तो अपने आप जो है मुर्गियों की संख्या निकल जाएगी।
ट्वेंटी सिक्स मुर्गी आ जाएगी। तो इसका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स मुर्गी। नहीं आया आपको? तो इसको दोबारा देखते हैं। अगर कुछ इस क्वेश्चन इस प्रकार के क्वेश्चनों में दो पाँव वाले और चार पाँव वाले जानवरों को दिया होगा तो फॉर्मूला है चार पाँव वाले जानवरों की संख्या निकालने के लिए कि जितने पाँव दिए होंगे क्वेश्चन में, जैसे इसमें पाँव एक सौ चालीस दिए तो उसका बट्टे दो कर देना है और लास्ट में उसको सर से घटा देना है। तो ये चार पाँव वाले जानवर यानी अर्थात गाय की संख्या बता देगा ट्वेंटी टू। लेकिन हमें तो मुर्गी पूछ रहा है तो मुर्गी निकालने के लिए कुल सर, क्योंकि मुर्गी प्लस गाय मिलाकर फोर्टी एट सर होंगे, सबके एक ही सर होते हैं। तो 48 में से जो चार पाँव वाले जानवर संख्या है तो ये जैसे है, दो पाँव वाले जानवरों का निकालना होगा तो कुल सर 48 थे, उसमें से चार पाँव वाले जानवरों की संख्या को घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा। एक और प्रैक्टिस करते हैं। एक चिड़ियाघर, एक जू है, उसमें कुछ शेर और तोते रहते हैं। अब शेर है तो ये चार पाँव वाले जानवर होता है शेर, और तोता पक्षी है तो ये दो पाँव वाला है, तो यानी चार पाँव वाले और ये दो पाँव वाले जानवरों की बात कर रहा है। अब हमने इसको गिने तो कुल सर पंद्रह आए। कुल सर पंद्रह का मतलब था इसमें शेर भी होंगे तोते भी होंगे, सरों की संख्या सिर प्लस तो यानी शेर के सिर प्लस तोते के सिर मिलाकर पंद्रह हो रहे होंगे, और इनकी दोनों की टांगें मिलाकर फिफ्टी हो रही। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। तो हम जानते हैं चार पाँव वाले जानवर, अगर इनकी संख्या निकालनी होती है, चार पाँव वाले जानवर इनकी संख्या निकालनी है तो हम तो चार पाँव वाले जानवरों की जो संख्या है वो हो जाएगी L by two minus H. H मतलब सर, जो चार पाँव। आज हमको शेर ही निकालना है तो सरल हो गया, हमें दो पाँव वालों की संख्या नहीं निकालनी पड़ेगी। तो चार पाँव वाले जानवरों की संख्या बराबर L upon two minus H. L यहाँ है पाँव यानी लेग, एल मीन्स लेग, और एच मतलब हेड सर। तो एल है फिफ्टी, तो fifty upon two minus H कितनी है पंद्रह सर, तो ये इसको काट देंगे तो पच्चीस माइनस पंद्रह, तो कितना आ गया आंसर दस। तो जो शेरों की संख्या होगी वो दस होगी। अगर इसमें हमको तोतों की संख्या पूछता तो कुल सर में पंद्रह में से दस घटा देते तो पाँच तोते आ जाते, लेकिन हमें चार पाँव वाले जानवरों की पूछा था तो शेर चार पाँव वाला होता तो आंसर आ गया टेन। अगला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। एक बाड़े में कुछ खरगोश और कबूतर हैं, इनके पैरों की संख्या 224 है जबकि सिरों की संख्या 90 है। तो बताना है कि कबूतरों की संख्या कितनी है। कबूतर होता है दो पाँव वाले जानवरों की संख्या, कबूतर के जो पाँव होते हैं दो होते हैं, कबूतर दो पाँव वाला है। और जो खरगोश होता है, खरगोश के पाँव होते हैं चार।
अगर चार पाँव वाले जानवरों की संख्या पूछता, खरगोश की पूछता तो सूत्र आपको पता था। तो हमें कबूतरों की संख्या तो पहले खरगोशों की संख्या निकालेंगे तो आपको पता है चार पाँव वाले जानवरों की संख्या। तो चार पाँव वाले जानवरों की संख्या का फॉर्मूला भी शॉर्टकट आपको बताया था, L upon two minus H, L upon two minus H. L कितना दिया गया, एल मतलब लेग, पाँव कितने दिए गए हैं, दो सौ चौबीस, दो सौ चौबीस divided by two minus head, उनके सरों की संख्या कितनी है, नाइन्टी। अब इसको काट देंगे तो टू वन जा टू, टू वन जा टू, टू टू जा फोर माइनस नाइन्टी। अब इसको सो घटा देना है टू, तो ये कितना आ गया, ट्वेंटी टू। ट्वेंटी टू तो आए तुम्हारे चार पाँव वाले, चार पाँव वाले जानवर मतलब खरगोश, खरगोशों की संख्या आ गई, पता चल गया आपको ट्वेंटी टू, खरगोश ट्वेंटी टू है। लेकिन हमें आज इस पेपर में कह रहा है कबूतरों की संख्या निकालनी है। तो आपको पता है कबूतर तो दो पाँव वाला होता है, तो दो पाँव वाले जानवर जो संख्या होती है दो पाँव वाले जानवरों की, वो कुल सर, कुल सर, क्योंकि कुल सर तो वो होंगे जिसमें खरगोश भी होंगे और कबूतर भी होंगे, तो कुल सर पेपर में दिया होगा, उसमें से आपने चार पाँव वाले यानी खरगोश को घटा देंगे, खरगोशों की संख्या को घटा देंगे। तो कुल सर हैं आपके, कुल सर हैं नाइन्टी, नाइन्टी में से अभी आपने खरगोशों को निकाल दिया तो आपके दो पाँव वाले जानवर यानी कबूतर निकल जाएंगे, तो कबूतरों की संख्या हो जाएगी नाइन्टी माइनस ये घटा सकते हैं अब इसको सिक्सटी एट कबूतर। बहुत ही सिंपल है। चार पाँव वाली, जो चार पाँव वाली अगर उनकी संख्या निकालनी है तो ये फॉर्मूला है L upon two minus H. L leg है, लेग मतलब पाँव, पाँव की संख्या दी है टू हंड्रेड ट्वेंटी फोर और माइनस सरों की संख्या घटा देंगे, तो ये चार पाँव वाले जानवर। अब दो पाँव वाले निकालने हैं तो कुल सर, ये कुल सर नाइन्टी दिए हैं, इसमें से दो पाँव वालों को घटा देना है, ना सॉरी चार पाँव वालों को, तो घटा देंगे तो आंसर आ जाएगा। एक और करते हैं। एक मैदान में कुछ बतख और बकरी हैं, एक मैदान था उसमें कुछ बतख और बकरी हैं, कुल मिला के सेवेंटी सेवन सिर और टू हंड्रेड ट्वेंटी फोर पैर हैं। एक मैदान था उसमें बतख और दोनों हैं, इसमें दिया है और हमको बतखों की संख्या निकालना। पहले ये देख लो, बतख और बकरे, तो बकरे के जो पाँव होते हैं, बकरी के जो पाँव होते हैं वो चार होते हैं, बतख के दो होते हैं। तो हमें दो पाँव वाले जानवरों की संख्या निकालनी है, तो हमको तो चार पाँव वालों की आता है फॉर्मूला। चार पाँव वाले जानवरों की जो संख्या होती है वो होता है L upon two minus H, सबके लिए एक ही फॉर्मूला है। एल कितना है इसमें, L leg two hundred twenty four divided by two minus H, H है सर हैं सेवेंटी सेवन। अब ये कट जाएगा, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, माइनस सेवेंटी सेवन। अब इसको घटा लीजिए, वन हंड्रेड ट्वेल्व में से सेवेंटी सेवन अगर माइनस कर देंगे ये थर्टी फाइव, तो थर्टी फाइव आया बकरियों की संख्या। बकरियों की संख्या मतलब चार पाँव वाले जानवर थर्टी फाइव आया गया। ये तो बहुत ही सरल है, L upon two minus H. लेकिन हमें बतख पूछ रहा है, बतख तो आपको पता है जो बतख होंगे, बतख प्लस बकरी, बतख प्लस जो बकरी के सर होंगे वो सेवेंटी सेवन होंगे, क्योंकि जितने बकरी उतने सर, जितने बतख उतने सर, तो इनको मिला के सेवेंटी सेवन सर होंगे। तो इसको हमको बकरी पता चल गई, बकरी पता चल गई तो सेवेंटी सेवन में से घटा देंगे, तो पैंतीस घटा देंगे तो जो बचेंगे फोर्टी टू, वो फोर्टी टू बतखों की संख्या आ जाएगी। इसको ऐसे भी कर सकते हैं, अगर दो पाँव वालों का निकालना है, दो पाँव वाले जानवरों की संख्या निकालनी है, दो पाँव वाले जानवरों की संख्या अगर निकालनी है तो कुल सर माइनस कुल सर माइनस चार पाँव वाले जानवरों की संख्या। और चार पाँव के लिए जो, चार पाँव वाले जानवरों के लिए जो सूत्र है वो आपको पता है एच ऋण एल बाई टू, वो आपको समझ में आया होगा। अब एक और क्वेश्चन करते हैं, लास्ट क्वेश्चन। एक आदमी के पास कुछ मुर्गियां और भैंस हैं, मुर्गियां और भैंस हैं, तो मुर्गी आपको पता है मुर्गी के दो पाँव होते हैं, जो हैन होता है उसके दो पाँव होते हैं, और भैंस जो बफेलो है उसके चार पाँव होते हैं। तो अब हमें सरों की संख्या दी है, नहीं सबके सर दे गिने तो मैंने फोर्टी आए और पाँव गिने तो वन ट्वेंटी एट आए। तो हमें लेकिन मुर्गी पूछ रहा है, मुर्गी मतलब दो पाँव वाले जानवरों की संख्या पूछ रहा है। तो उससे पहले हमको चार पाँव वाले जानवरों की संख्या निकालनी होगी। तो जो फोर पाँव वाले जो जानवरों की जो संख्या होती है आपको बताया था फॉर्मूला है L upon two minus H. अब तो आपको सूत्र याद हो गया होगा, पाँव बटे दो minus head, L upon two minus H. L है यहाँ पर पाँव और एच है सिर। आप फॉर्मूले में रख देंगे तो एल कितना दिया है, एल मतलब था पैर, one hundred twenty eight upon two minus head, head forty, तो ये घट जाएगा टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फोर जाए सिक्सटी फोर माइनस फोर्टी। अब इसको माइनस कर देंगे तो ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर तो आ गया भैंस, क्योंकि भैंस के चार पाँव होते तो चार पाँव वाले जो जानवरों की जो संख्या होगी, चार पाँव वाले जानवरों की संख्या वो ट्वेंटी फोर होगी। लेकिन हमें तो मुर्गी निकालनी है, तो मुर्गी के लिए क्या करेंगे, कुल सिर माइनस चार पाँव वाले जानवर, कुल सिर माइनस चार पाँव वाले जानवर। और कुल सर कितने हैं? फोर्टी माइनस चार पाँव वाले जानवर कितना आया अभी? ट्वेंटी फोर। तो ये निकल जाएंगे टू पाँव वाले, तो टू वाले निकल जाएंगे, तो चालीस में से फोर्टी घटाया सिक्सटीन, तो सिक्सटीन जो होंगे मुर्गी होंगे। होप आपको समझ में आया होगा। तो बहुत ही सरल है, इसके लिए फॉर्मूला याद करना है कि L upon two minus H, four पाँव वाले जानवरों की संख्या यानी चार पाँव वाले जानवरों की संख्या। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक और सब्सक्राइब करें और प्लास्टिक का यूज़, सिंगल यूज प्लास्टिक का यूज कम से कम करें, अपने आसपास पानी इकट्ठा ना होने दें और डेंगू से बचें। Thank you, have a nice day.